लेटेस्ट अपडेट्स और ताजातरीन खबरों के लिए टीवीवर इंडिया लाइफ को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत दिए अज़न वे दोटेस्ट अज़त अज़त बाना मत दिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दोटेस्ट अज़त और नोटिफिकेशन पाने की बेल आज़ भी है की शुरुवात हो गई दि धम संगिता एक्षन कमेटी आप इंडिया के मुख्य राष्ट्री समन्वेक प्रोफेसर एडुकेट दिलीप काकडे ने इस अभियान का सुवारम किया दिलीप काकडे द्वारा लिखित धम संगिता बुद्ध वियार व्यवस्थापन कायदा नाम पुस्तक का भी लोकारपन किया गया पनवेल में आयोजिज इस कारिक्रम में धम संगिता एक्षन कमेटी आप इंडिया के राष्ट्री समन्वेक अनिल कानेकर बाबा साव आम बेटकर सोशल रिसर्च इंसिटूट के अध्यक्ष मुकेश दूपारे समेत कई प्रभुद ज भी मौजूद थे अभियान की जानकारी देते हुए प्रोफेसर एड़ोकेट दिलीप काकड़े ने कहा कि सभी अल्प संक्यक समुदायों के संचालन के लिए कानून है लेकिन बौत धर्म के लिए नहीं है उन्होंने महाराष्ट्र सरकार से दम संगिता कानून बनाने और लागू करने की मांगी आईए सुनाते हैं उन्होंने और क्या कुछ कहा चीप सेक्रेटरी इनको हमने ज्न्यापन सौपा है महाराष्ट्रा में अगर हम लोग ने सर्वे किया बुद्ध विहारों को हम लोग ने सर्वे किया और ये सर्वे के माध्यम से हमें हर बुद्ध विहार समीती के पास तो नहीं पहुंचे लेकिन सैंपल सर्वे के माध्यम से हमें इतना पता चला कि महाराष्ट्रा में जो बुद्ध विहार है उन सब बुद्ध विहारों को एक कानून बनना चाहिए, सबका एक जैसा युनिफॉर्मिटी बुद्ध विहारों की होनी चाहिए, उनके कार्य में युनिफॉर्मिटी होना चाहिए, तो उनको रूल्स रेगुलेशन जो है वो एक ही होनी चाहिए जैसे कि शिरोमनी गुरुदारा प्रबंधन एक्ट 1920 का है इंडियन चर्चस एक्ट जो 1927 का है 1930 से वक्ष फैलिडेटिंग एक्ट जो है उसमें अमेंडमेंट होते है तो अगर सभी धर्मों का हम लोग स्टड़ी करेंगे सभी धर और एक भी सरकार को कहते है या हमारे समाज को भी कहते है कि भारत में बौधों की जो पॉपुलेशन है 84 लेक्स बुद्धिस्ट पॉपुलेशन भारत में है उसमें से अधिकृत जो पॉपुलेशन है 65 लेक्स महाराष्ट्रा की पॉपुलेशन है तो भारत की बौधों की स परसेंट हिस्ता और इनकी हजारों बुद्द विहारे हैं तो इन बुद्द विहारे के लिए रूस और रेगूलेशन के लिए एक मैनेजमेंट एक्ट हमें चाहिए ब्योरो रिपोर्ट टीवी वन इंडिया